दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि भाई आप Shopsy app se paise kaise kama सकते हैं। अगर आप शॉप 101 या फिर मीशो जैसे ऐप यूज करते हैं तो आपके लिए ये वीडियो दोस्तों काफ़ी यूजफुल होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Shopsy app se paise kamane का न्यू तरीका बताने वाला हूं। सबसे पहले आप यहां पर ध्यान दीजिए कि Shopsy app में अर्निंग करने का तरीका जो है चेंज हो चुका है। पहले अलग तरीका था दोस्तों, जो पुराना तरीका था वो एक अलग तरीका था। अब नया वाला जो तरीका है दोस्तों वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अब आप दोस्तों अपना डिसाइड कर लेना कि आपको ये वीडियो देख करके नया तरीका जानना है Shopsy app se paise kamane का, या फिर आप दूसरे वीडियो देख करके पुराना ही तरीका जानना चाहेंगे। तो आपको नया तरीका जानना है दोस्तों तो आप इस वीडियो को देखिए, कहाँ पर चेंजेस आया है दोस्तों, कौन सा तरीका चेंज हुआ है वो भी मैं आपको क्लियर कर दूंगा आगे। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम लॉगिन कर लेंगे इसमें। तो चलिए मैंने नंबर डालकर कंटिन्यू कर दिया है। अब यहाँ पर मैं ओटीपी डाल दूंगा और वेरीफाई पर क्लिक कर दूंगा। तो चलिए हमने लॉगिन कर लिया है। और हाँ दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देखने के बाद में Shopsy app को यूज करना चाहते हो, यहाँ से पैसे कमाना चाहते हो, तो Shopsy app की डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उस लिंक से डाउनलोड कर लेना। देखिए अब सबसे पहले तो आपकी लूट स्टोर पे नज़र ज़रूर जाएगी, जहां पर दोस्तों आपको पाँच रुपए में यहां पर प्रोडक्ट मिल जाएंगे। इसके बाद में पैंतालीस रुपए के अंदर आपको कुछ प्रोडक्ट मिल जाएंगे, नाइन्टी फाइव रुपीज़ के अंदर भी दोस्तों आपको कुछ यहाँ पर प्रोडक्ट मिल जाएंगे। तो इस पर दोस्तों आपकी काफ़ी जल्दी यहाँ पर नज़र चली जाएगी, है ना। तो यार यहाँ से भी दोस्तों आप सस्ते में प्रोडक्ट मंगवा सकते हो। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम जो प्रोडक्ट यहाँ पर परचेस करना चाहते हैं उसको हम सर्च करेंगे। अब मान लीजिए कि भाई मैं किसी कस्टमर के लिए ये पैंट ऑर्डर कर रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ पर मैं ऐड टू कार्ट पर सबसे पहले क्लिक कर दूंगा। ऐड टू कार्ट पर क्लिक करने के बाद हम साइज सेलेक्ट करेंगे, तो मैं तीस सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद नीचे कंटिन्यू करेंगे। साइज़ दोस्तों अच्छे से और सही से आपको चूज़ करने नहीं तो दिक्कत आएगी बाद में। अब हम लोगों को ऊपर यहाँ पर कार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, हमें कार्ट पर क्लिक कर देना है। कार्ट पर क्लिक करने के बाद में जो प्रोडक्ट हमने कार्ट में ऐड किया है तो वो प्रोडक्ट यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा। देखिए इस प्रोडक्ट की एक्चुअल प्राइस है टू हंड्रेड एंड नाइन्टी सेवन रुपीज़ और आप इस प्रोडक्ट को किसी दूसरे के लिए ऑर्डर कर रहे हैं तो आप इस प्राइस को, इस कीमत को बढ़ा देंगे। जैसे कि आप यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ बढ़ा सकते हैं। चलिए मैं हंड्रेड रुपीज़ बढ़ा करके यहाँ पर, अ, प्राइस को कर देता हूँ। तो हंड्रेड रुपीज़ प्राइस बढ़ाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर हमें, अ, बढ़ी हुई प्राइस डालनी पड़ेगी। तो चलिए मैं डाल देता हूँ थ्री नाइन सेवन। तो चलिए यहाँ पर हमने हंड्रेड रुपीज़ प्राइस बढ़ा दी है। अब हम लोग नीचे देख पाएंगे कि हमें प्रॉफिट में देखने को मिल रहा है कि भाई हमें हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब पहले दोस्तों होता क्या था, ठीक है, पहले वीडियोस में आपने देखा होगा जो कि पुराने वीडियोस है छः सात महीने पहले के, ठीक है, जब मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ उससे पहले के छः सात महीने के जो वीडियो है, तो उनमें दोस्तों यहाँ पर ऊपर की साइड में हमें दिखाया जाता था कि भाई हमें कुछ अर्निंग होगी। पहले से दिखाता था कि भाई तीस रुपये होगी, चालीस रुपये होगी, बट दोस्तों वो सीन अब नहीं रहा है। पूरी की पूरी प्राइस आपको यहाँ से ही बढ़ानी पड़ती है अर्निंग करने के लिए। पहले आपको ऑलरेडी दोस्तों कोई भी अर्निंग नहीं होती है, अब आपको यहाँ पर मैन्युअली प्राइस बढ़ाना पड़ता है और तभी दोस्तों आपकी अर्निंग होती है। ऑलरेडी दोस्तों आपकी कोई भी अर्निंग नहीं होती है अगर आप एक्चुअल प्राइस में ही यहाँ पर खरीदते हैं तो। अब दोस्तों आप आपके हिसाब से आपकी अर्निंग सेट कर सकते हैं, यानी कि आपकी मार्जिन सेट कर सकते हैं। अब उसके बाद में दोस्तों हमें जो है प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करना पड़ेगा। फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर इस लैपटॉप को कार्ट से हटा देता हूँ, लेकिन हाँ दोस्तों इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप कोई इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट रीसेल करना चाहते हैं, यहाँ से इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट से पैसे कमाना चाहते हैं सेल करके, तो वो आप दोस्तों नहीं कर सकते, क्योंकि आप देख लीजिए मैंने यहाँ पर एक लैपटॉप कार्ट में ऐड कर रखा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे मार्जिन ऐड करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है कहीं पर भी, तो ये मैंने दोस्तों आपको बता दिया। हो सकता है दोस्तों कि पहले मार्जिन मिलती हो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट पे और हो सकता है कि आगे भी मिल जाए, ठीक है, बट फिलहाल की फिलहाल के टाइम में दोस्तों यहाँ पर मार्जिन नहीं मिल रही है इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट पे। ओके, अब चलिए यहाँ पर दोस्तों हम कार्ट से हटा देंगे लैपटॉप को। तो चलिए हमने लैपटॉप को हटा दिया है। अब हम लोग यहाँ पर पहले देख लेंगे कि मार्जिन वगैरह हमने सही से सेट की है या फिर नहीं। उसके बाद में हम यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर हम एड्रेस डाल देंगे। अगर आपको सीधे कस्टमर के पास प्रोडक्ट भेजना है तो आप उसका एड्रेस डाल देंगे या फिर आप अपना एड्रेस डालेंगे। तो चलिए हमने एड्रेस डाल दिया है, आप लोग भी एड्रेस डाल देंगे। कुछ ज़रूरी डिटेल्स दोस्तों मैंने यहाँ पर हाइड कर रखी है। अब यहाँ पर दोस्तों हमें सेव पर क्लिक करना है। इसके बाद में हमारे सामने ऐसी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। फिर हम यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे नीचे। अब हमारे सामने पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से हम पेमेंट ऑनलाइन भी कर सकते हैं और कैश ऑन डिलीवरी भी दोस्तों यहाँ पर हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए कैश ऑन डिलीवरी दोस्तों हम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में हम प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। अब इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हमें कैप्चा कोड फिल करना है, फोर थ्री फोर। हमने दोस्तों कैप्चा कोड फिल कर दिया है और फिल करने के बाद में अब हमें कंफर्म ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। तो हमारा ऑर्डर दोस्तों यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा। कैप्चा कोड दोस्तों रॉन्ग बताता है तो फिर से आप दूसरा कैप्चा कोड लेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर दोस्तों आप दूसरा कैप्चा कोड फिल करेंगे और कंफर्म ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों आपसे जितने हो पाए उतने प्रोडक्ट आपने रीसेल कर दिए। अब आपकी अर्निंग आपको कब मिलेगी वॉलेट में और कब आप उसको विड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए रिटर्न पीरियड खत्म होने के बाद में ही आप पैसों को विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। जो प्रोडक्ट की रिटर्न पीरियड होता है ना दोस्तों, यहाँ पर एवरेज बात की जाए तो सात दिन का होता है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो सात दिन दोस्तों मान के चल सकते हैं हम, सात दिन के बाद में ही हम अपने पैसे विड्रॉ कर सकते हैं। और इसके अलावा भी कोई कंडीशन है दोस्तों तो वो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो चलिए इसके लिए हम क्या करेंगे, हम लोग क्लिक करेंगे नीचे अकाउंट पे। क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर हम माई अर्निंग पे क्लिक करेंगे।
दोस्तों हमारी अर्निंग विड्रॉ करने के लिए हमें यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड कर लेना है, ठीक है। फिर हम यहाँ पर विड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर विड्रॉ नाउ का ऑप्शन हमें मिल रहा है। फिलहाल ये थोड़ा सा धुंधला हमें दिखाई दे रहा है। बैंक अकाउंट ऐड करेंगे और हमारी अर्निंग होगी। तो दोस्तों हमें ये विड्रॉ का ऑप्शन जो है ये ब्राइट देखने को मिल जाएगा। और मिनिमम विड्रॉल हम देख सकते हैं दोस्तों कि मिनिमम विड्रॉल यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा हंड्रेड रुपीज़ का। अब नीचे दोस्तों हम लोग देख पाएंगे eligible for withdrawal after 72 hours post the return window is complete. देखिए रिटर्न पीरियड खत्म होने के बाद में और आपको बहत्तर घंटे वेट करना पड़ेगा, तब जाकर आपके पैसे आप विड्रॉ कर सकते हैं। मान के चलिए दोस्तों कि 10-11 दिन बाद में आप पैसे आपके विड्रॉ कर सकते हो। यहाँ पर आप जब रीसेल करते हो, reselling करने के बाद में, यानी कि जब प्रोडक्ट यहाँ पर दोस्तों डिलीवर हो जाता है, डिलीवर होने के बाद में यहाँ पर 10 या फिर 11 दिन तक आपको वेट करना पड़ सकता है पैसे विड्रॉ करने के लिए। इसके अलावा Shopsy app से पैसे कमाने का एक और तरीका है जो कि है रेफर एंड अर्न। तो इसके थ्रू भी आप पर रेफर अप टू 150 रुपीज़ कमा सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे नीचे, फिर नीचे आएंगे और यहाँ पर हमें रेफर एंड अर्न पे क्लिक करना है। रेफर एंड अर्न में दोस्तों फिलहाल एक update आई है। update के हिसाब से दोस्तों यहाँ पर हमें बताया जाता है कि भाई आप 20% कमीशन कमा सकते हो। जिसको आप रेफर कर रहे हो तो वो फर्स्ट ऑर्डर लगाएगा, रिटर्न पीरियड उसका खत्म हो जाएगा, तो उस बंदे के ऑर्डर वैल्यू का 20% कमीशन आपको मिलेगा। मान लीजिए वो बंदा साढ़े सात सौ रुपये का यहाँ पर ऑर्डर लगा रहा है तो आपको डेढ़ सौ रुपये की यहाँ पर अर्निंग हो जाएगी, ठीक है। और जितने भी बंदों को आप रेफर करते हैं तो उन बंदों से आपको पर रेफर दोस्तों डेढ़ सौ रुपये तक की यहाँ पर अर्निंग होगी, ठीक है। किसी से आपको हंड्रेड रुपीज़ अर्निंग हो सकती है, किसी से फिफ्टी रुपीज़ हो सकती है, किसी से डेढ़ सौ रुपये हो सकती है। डिपेंड करता है कि जिसको आपने रेफर किया है वो बंदा कितने का यहाँ पर फर्स्ट ऑर्डर लगाता है। अगर आप रेफर करना चाहते हैं तो आप रेफरल लिंक से रेफर कर सकते हैं। रेफर ऑन व्हाट्सएप पे क्लिक करके आप लिंक शेयर कर देंगे। लिंक शेयर करने के बाद में इस लिंक से आपको डाउनलोड करवाना है, यानी कि इस लिंक से आप रेफर करेंगे तो आप लोगों को दोस्तों यहाँ पर रेफरल अर्निंग हो जाएगी। तो ये दो तरीके हैं दोस्तों Shopsy app से पैसे कमाने के। तो I hope यार आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए हम मिलेंगे अगले एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.